मानव तस्करी समेत अन्य मामलों में फरार जीतू सोनी के सताए लोगों को अब राहत मिलना शुरू हो गई। होटल बेस्ट वेस्टर्न के पीछे बनी मल्टी के फ्लैटों पर सोनी ने कब्जा कर रखा था। पुलिस ने दस्तावेज जांचने के बाद उसके असल मालिकों को दिलवा दिए। पुलिस की इस कार्यशैली की हर स्तर पर प्रशंसा की जा रही है। मानव तस्करी समेत अन्य अपराधों में फरार एक लाख का इनामी जीतू सोनी अब भी पुलिस गिरफ्त से दूर है, लेकिन पुलिस ने अब उसके कब्जे वाली संपत्तियों को उसके असल मालिकों को दस्तावेज देख वापस करने का काम शुरू कर दिया। जीतू सोनी के होटल बेस्ट वेस्टर्न के पिछले हिस्से में बने होराइजन अपार्टमेंट पर मंगलवार को पुलिस पीड़ितों को कब्जा दिलवाने पहुंची तो पीड़ितों में खुशी का माहौल देखने को मिला। जीतू ने इन पीड़ितों के फ्लैट को निवेश के नाम पर लिया और फिर उस पर कब्जा कर रजिस्ट्री अपने पास रख ली थी। जीतू के खिलाफ होटल बेस्ट वेस्टर्न में पैसा लगाने वाले 35 से ज्यादा शहर के बड़े कारोबारियों, निवेशकों ने पैसा हड़पने, कमरे में बंद कर पीटने और अपहरण की शिकायत की थी। पुलिस ने दोपहर से ऐसे तीन से चार पीड़ितों को कब्जा दिलवाया है। पीड़ितों ने एसएसपी क्राइम को बताया कि होटल निर्माण के दौरान निखिल कोठारी ने प्रोजेक्ट में निवेश करने का ऑफर दिया और कहा कि 35 कमरों की रजिस्ट्री उनके नाम होगी। जब होटल शुरू होगी तो उन कमरों का किराया 15 फीसदी मेंटेनेंस काट कर उनके खाते में जाएगा। इससे सभी पचास हजार से एक लाख रुपए महीना कमा सकेंगे। इस पर सभी ने 60 से 70 लाख रुपए लगाए और रजिस्ट्री करवा ली थी। साउथ तुकोगंज स्थित होराइजन अपार्टमेंट में उलझे इकतीस लोगों की रजिस्ट्रियां जीतू के ऑफिस में मिली। इसमें सभी रजिस्ट्रीधारी को पुलिस ने उनके नाम पते के आधार पर नोटिस जारी किए थे। इसी मामले में कुछ ने जीतू पर अपहरण कर ले जाने और फिर मारपीट करने की बात भी एसएसपी को कही थी। Bureau report, khabarbaannews, Indore.